भारत और एसिया के सबसे अमीर व्यक्ति बनने की दौर में बीते कुछ दिनों से कई उलट फेर देखने को मिल रहे हैं जहां गौतम अडानी को पीछे छोड़ते हुए रिलायंस ग्रूप के चेयर मैन मुकेस अमबानी ने एक बार फिर से एसिया के सबसे अमीर व्यक्ति का ताज अपने नाम कर लिया है दरसल गौतम अडानी और मुकेस अमबानी के बीच बीते कुछ दिनों से दौलत की जो दौर जारी है उसमें अडानी समूप के चेयर मैन ने मुकेस अमबानी को पीछे छोड़ते हुए सबसे अमीर भारतिये का ताज अपने नाम कर लिया था लेकिन एक बार फिर से रिलायंस ग्रूप के चेयर मैन आगे निकल गए है जी हाँ फॉब्स की सूची से पता चला है कि अमबानी को पिछले बदलाव में 1.4 अरब डॉलर और अडानी को 2.2 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है साथ ही इस बदलाव के बाद अरबपतियों की सूची में भी बदलाव हुआ और मुकेस अमबानी एक बार फिर से गौतम अडानी से उपर निकल गए आपको बता दे कि इस से पहले अडानी ने फॉब्स की सूची में दस्वा स्थान हासिल किया था और तब उनकी कुल संपत्ती 637 मिलियन डॉलर बढ़कर 91.1 अरब डॉलर पर पहुच गई थी वहीं दूसरी और अमबानी 79.4 मिलियन डॉलर के नुकसान के बाद 21 अस्थान पर खिसक गए थे और वर्तमान में उनकी कुल संपत्ती 89.2 बिलियन डॉलर है वहीं टेसला और स्पेस एक्स जैसी कमपनियों के मालिक एलन मस्क अभी भी अरब पतियों की सुची में पहले अस्थान पर काविज है